Friends, welcome to my channel. आज हम करने जा रहे हैं furniture vocabulary. उससे पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ, अगर आप अपनी vocabulary को इम्प्रूव करना चाहते हो तो मेरे चैनल पर ऐसी बहुत सी वीडियोस हैं जो आपकी vocabulary बेसिक टू एडवांस बना सकती हैं, तो उनको ज़रूर देखें और अपनी vocabulary को बढ़ाएं। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला वर्ड है लकड़ी का मंदिर। लकड़ी के मंदिर को हम English में बोलते हैं wooden temple. Wooden temple. Next word is दुलारा। दुलारे को हम English में हैमक बोलते हैं, हैमक। नेक्स्ट वर्ड इज जूतों की अलमारी। जूतों की अलमारी को हम English में शू रैक बोलते हैं, shoe rack. Next word is sofa. सोफे को हम English में सोफ़ा भी बोल सकते हैं और काउच भी बोल सकते हैं, काउच। नेक्स्ट वर्ड इज सिंहासन। सिंहासन को हम English में थ्रोन बोलते हैं, थ्रोन। नेक्स्ट वर्ड इज तपाई। तपाई जो लकड़ी के, लकड़ी से बनती है उसको हम Hindi में तपाई बोलते हैं और English में स्टूल, स्टूल। इस तरीके की तपाई को जिसके ऊपर एक गद्दी लगी हुई होती है उसको हम फुट स्टूल बोलते हैं, foot stool. Next word is पालना। पालने को हम English में क्रेडल बोलते हैं, क्रेडल। नेक्स्ट वर्ड इज कुर्सी। कुर्सी को हम English में चेयर बोलते हैं, चेयर। नेक्स्ट वर्ड इज हाथदार कुर्सी। हाथदार कुर्सी को हम आर्म चेयर बोलते हैं, arm chair. Next word is कुर्सी जो फोल्ड हो जाती है तो उसे हम English में बोलते हैं फोल्डिंग चेयर, फोल्डिंग चेयर। पहिएदार कुर्सी। पहिएदार कुर्सी को हम English में व्हील चेयर बोलते हैं, wheel chair. Next word is झूलने वाली कुर्सी। झूलने वाली कुर्सी को रॉकिंग चेयर बोलते हैं, रॉकिंग चेयर। इस तरीके की कुर्सी को हम कैंटिलीवर चेयर बोलते हैं, cantilever. नेक्स्ट वर्ड इज फिल्म निर्देशक कुर्सी। इसको हम डायरेक्टर्स चेयर बोलते हैं, डायरेक्टर्स चेयर। घूमने वाली कुर्सी, इसको हम स्विवल चेयर बोलते हैं, स्विवल। बच्चों की कुर्सी। बच्चों की कुर्सी को हम हाई चेयर बोलते हैं, high chair. Next word is कपड़ों की अलमारी। कपड़ों की अलमारी को हम English में विड्रॉब बोलते हैं, विड्रॉब। नेक्स्ट वर्ड इज पुस्तक की अलमारी। पुस्तक की अलमारी को हम English में बुक केस बोलते हैं, बुक केस।
नेक्स्ट वर्ड इज़ खटिया, जो ज़्यादातर गांव के लोगों के पास होती है। गांव के घर, हर घर में खटिया होती है, तो उसको हम English में बोलते हैं कॉट। कॉट भी बोल सकते हैं, रोप बेड भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा सोफ़ा बेड। सोफ़ा बेड को हम English में सोफ़ा बेड ही बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज़ पहिएदार बच्चा गाड़ी, इसको हम पुश चेयर बोलते हैं, push chair. Next word is श्रृंगार मेज। श्रृंगार मेज को हम ड्रेसिंग टेबल बोलते हैं, dressing table. Next word is पलंग। पलंग को हम बेड बोलते हैं, बेड। नेक्स्ट वर्ड इज इस तरीके के पलंग को हम बंक बेड बोलते हैं, bunk bed. Next word is एक पलंग। जो एक पलंग होता है उसको हम सिंगल बेड बोलते हैं, जिस पर एक जाना ही सो पाता है। Next word is bean bag. Bean bag को हम बीन बैग चेयर बोलते हैं, जो इस तरीके का दिखता है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ताक या खाना, जो ज़्यादातर रसोई में बहुत होते हैं, बहुत घरों में रसोई में होते हैं, तो उसको हम शेल्फ बोलते हैं, शेल्फ। नेक्स्ट वर्ड इज अलमारी। अलमारी को हम English में कैबिनेट बोलते हैं, कैबिनेट। नेक्स्ट वर्ड है हमारा डेक कुर्सी। डेक कुर्सी को हम डेक चेयर बोलते हैं, जो इस तरीके की दिखती है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा दराज। दराज को हम ड्रॉअर बोलते हैं, ड्रॉअर। दराजों वाली अलमारी। दरवाजों वाली अलमारी को
हम चेस्ट ऑफ ड्रॉअर्स बोलते हैं, chest of drawers.
Next word is bench. Bench को हम English में बेंच ही बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज कक्ष विभाजक। कक्ष विभाजक को हम English में रूम डिवाइडर बोलते हैं, रूम डिवाइडर। अगला वर्ड है हमारा दराजों वाली मेज। इसको हम English में डेस्क बोलते हैं, डेस्क। संदूक। संदूक को हम English में कॉफर बोलते हैं, कॉफर। नेक्स्ट वर्ड है हमारा इस्त्री की मेज। इस्त्री की मेज को हम आइनिंग बोर्ड बोलते हैं, ironing board. Next word is खाने की मेज। खाने की मेज को हम डाइनिंग टेबल बोलते हैं, डाइनिंग टेबल। लास्ट वर्ड है हमारा कॉफ़ी की मेज। कॉफ़ी की मेज को हम कॉफ़ी टेबल बोलते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। आज का हमारा क्विज है पालना। पालने को हम English में क्या कहते हैं, कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताएं। वीडियो कैसी लगे फीडबैक दें। और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ।